Hello friends, welcome to India once again. तो आज मैं आपके लिए जो वैकेंसी लेके आया हूँ वो है state bank of India की तरफ से। जी हाँ, sbi ने ये वैकेंसी apprentices के लिए निकाली है और इस वीडियो में आपको इस वैकेंसी के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि यहाँ पे कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या डेट है अप्लाई करने की, लास्ट डेट क्या रहेगी, साथ ही यहाँ पे Education qualification क्या मांगी गई है और टोटल वैकेंसी कितनी है। तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको मिल जाएगी, तो हमारे साथ बने रहिए। अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है इन वेबसाइट के थ्रू। यहाँ पर ये सारी वेबसाइट दी हुई है, ये चार वेबसाइट है, इन चारों ही वेबसाइट के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हो और इन चारों ही वेबसाइट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पे तो सीट्स के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे टोटल सीट की बात करें तो टोटल इकसठ सौ सीट है, जो कि स्क्रीन पे आप देख सकते हो इकसठ सौ सीट है और इनको स्टेट वाइज इस प्रकार से डिवाइड कर दिया गया है, जो कि आप देख सकते हो। और यहाँ पे Local language भी स्टेट की दी हुई है और ये Local language भी बहुत ज़रूरी है और इसके बारे में मैं इस वीडियो में कवर करूँगा कि Local language की क्या ज़रूरत है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए आपके स्टेट में आपकी कैटेगरी में कितनी वैकेंसी अवेलेबल है। अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, तो आगे भी यहाँ पे District wise इस वैकेंसी को कैटेगराइज कर दिया गया है। पहले State wise थी, अब स्टेट में भी टोटल वैकेंसी को District wise यहाँ पे कैटेगराइज कर दिया गया है। कौन से स्टेट में आप आते हो, कौन से डिस्ट्रिक्ट में आते हो और आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कितनी वैकेंसी आपके लिए अवेलेबल है। और जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो State wise ही बनेगी, State wise और कैटेगरी वाइज यहाँ पे फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी, जो कि रिटन टेस्ट के आधार पे होगी। अब बात करेंगे Age Limit की, तो 20 से 28 साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए और ये जो डेट है वो इकतीस दस दो हज़ार बीस से काउंट की जाएगी, ठीक है। और जो भी कैटेगरीज है उनको age relaxation as per category as per government rule दे दिया जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, तो Education qualification की बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली ग्रेजुएशन आपके पास में होनी चाहिए। ग्रेजुएशन ओनली यहाँ पे क्वालिफिकेशन मांगी गई है, काफ़ी बेसिक सी क्वालिफिकेशन है, कोई भी स्पेशलाइजेशन यहाँ पे नहीं मांगा गया है। और जो आपकी Education qualification है वो भी इकतीस दस तक कंप्लीट हो जानी चाहिए। अब ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग, ये अप्रेंटिसशिप के लिए ज्वाइनिंग है तो यहाँ पे एक साल के लिए ये ट्रेनिंग होगी और इस ट्रेनिंग में आपको यहाँ पे सैलरी भी मिलेगी, स्टाइपेंड मिलेगा आपको पंद्रह जो है पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ और साथ में ट्रेनिंग तो sbi से मिलेगी ही। तो ये दोहरा लाभ आप यहाँ पे उठा सकते हो। ट्रेनिंग, ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट भी आपको मिल जाएगा, साथ में यहाँ पे सैलरी भी मिलती रहेगी। अब आगे यहाँ पे बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की, तो रिटन एग्जाम होने वाला है जो कि ऑनलाइन रिटन एग्जाम होगा, जिसमें जनरल एंड फाइनेंस अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन होंगे, 25 मार्क्स के, 15 मिनट इसके, यानी कि टोटल एक घंटा मिलेगा, 15-15 मिनट सभी सेक्शन के लिए। जनरल इंग्लिश 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के, reasoning ability and computer aptitude 25 question 25 marks के होंगे। तो टोटल 100 क्वेश्चन होंगे, 100 मार्क्स के और एक घंटे का समय यहाँ पे आपको मिलेगा। तो ये पैटर्न रहेगा रिटन एग्जाम का। और जो एग्जाम है, जो एग्जाम पेपर रहेगा और हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मोड में आपके पास में होगा और वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे होगी। तो ये आप देख सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं, ये एग्जाम सेंटर्स है, ये भी आप देख सकते हो, नियरेस्ट एग्जाम सेंटर आप देख लीजिए। और साथ ही आपको ये पीडीएफ जो है हमारे टेलीग्राम के चैनल पे मिल जाएगी और उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
अब अगर आप सेलेक्ट होते हो रिटन एग्जाम में और उसके बाद में आपका यहाँ पे लोकल लैंग्वेज का टेस्ट होगा, तो यहाँ पे लोकल लैंग्वेज आपके काम आएगी। तो यहाँ पे लिखा गया कैंडिडेट who produce tenth और twelfth standard marksheet certificate evidence having studied specified opted local language will not be required to undergo the local language test. यानी कि अगर टेंथ और ट्वेल्थ में आपने अपने स्टेट की लोकल लैंग्वेज की स्टडी की है, लोकल लैंग्वेज आप उस टेबल से चेक कर लीजिए जो कि मैंने इनिशियली आपको बता दी थी। अगर उस सब्जेक्ट की आपने स्टडी की है तो आपको ज़रूरत नहीं है। अगर आपने उसकी स्टडी टेंथ और ट्वेल्थ में नहीं की है तो आपको यहाँ पर लोकल लैंग्वेज टेस्ट देने की ज़रूरत पड़ेगी। मेडिकली आप फिट होने चाहिए और वेटिंग लिस्ट भी यहाँ पर मेंटेन की जाएगी। अगर एक साल के अंदर अंदर कोई भी अप्रेंटिसशिप छोड़ता है तो आपको यहाँ पे मौका मिल जाएगा। और जो प्रोफाइल अप्रेंटिस है, अप्रेंटिस के तौर पे ही आप वहाँ पे वर्क करोगे। और साथ ही एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो यहाँ पे तीन सौ रुपये रखा गया है जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए, जबकि S C S T P W Ds के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं रखी गई है। अब आगे यहाँ पे कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं जो कि आप पढ़ सकते हो। यहाँ पे sbi आपको परमानेंट जॉब देने के लिए कोई बाध्य नहीं होगा, ये भी यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हाउ टू अप्लाई. तो यहाँ पे मैंने आपको ऑनलाइन वेबसाइट बता दी थी, इन इन वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई कर सकते हो। अब आगे यहाँ पे दिया हुआ है, देख सकते हो आप क्लियरली, ये जो वेबसाइट है इनमें ऑनलाइन अप्लाई आपको करना है। करंट ओपनिंग का टैब आपको यहाँ पे मिल जाएगा, उसमें जाके ऑनलाइन अप्लाई कर देना है। और उसके बाद में जो प्रिंट आउट होगा एप्लीकेशन फॉर्म का, वो आपको हार्ड कॉपी में सेंड नहीं करना होगा, उसकी कोई भी ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। और साथ ही आपके स्कैन फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड आपको करने होंगे, साथ ही डॉक्यूमेंट्स भी आपको अपलोड करने होंगे। और साथ ही जो कॉल लेटर्स है वो भी हार्ड कॉपी में सेंड नहीं किए जाएंगे, उसको आपको डाउनलोड करना होगा इन वेबसाइट से, जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, यहीं से आपको डाउनलोड कर लेना होगा। इसी के साथ यहाँ पे आगे ये भी दिया हुआ है कि जो भी अनाउंसमेंट होगी इन्हीं वेबसाइट पे होगी, जो ऑफिशियल वेबसाइट है। साथ ही हमारे चैनल DiGi IndiA पे भी आपको पूरी इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग मिल जाएगी।
और ऑनलाइन एप्लीकेशन 6 जुलाई से स्टार्ट होंगे और लास्ट डेट 26 जुलाई रहेगी। साथ ही जो एग्जाम है वो अगस्त माह में कंडक्ट कराया जाएगा।
तो फ्रेंड्स ये थी पूरी इन्फॉर्मेशन इस वैकेंसी से रिगार्डिंग। फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट है या कोई भी सुझाव आप देना चाहते हो तो इस वीडियो comment बॉक्स में comment कर सकते हो। और फ्रेंड्स हमारे चैनल DiGi IndiA को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज होते हैं हम आप तक उसकी जानकारी जल्द से जल्द और सही और सटीक जानकारी पहुंचाते हैं, जिससे कि आप किसी भी वैकेंसी से चूके नहीं, जिसमें आप एलिजिबल हो उसमें आप जरूर अप्लाई करेंगे और यही हमारा उद्देश्य है। Thank you friends, thanks for watching this video.